दुस्तों मैं विकास सभवत करता हूं अपने चैनल है इंट फॉरेवर पर दूस्तों जैसे की गेटवे डिस्ट्रिक पर्क्स लिंटिट का जो है राइट इसुआ है तो पहले कंपनी के वारे में बता जीता हूं कि गेटवे डिस्टिक पर जैसे जीडेल भी कहा जाता है इस और जो कि रेल्वे के नेटवर्क इस्टेबलाइजमेंट के लिए काम करते हैं और जीडीयल जो है यानि कि जो गेटवे डिस्टिक पर लिम्टेड जो है वो लगवग 31 ट्रेंज का सेट जो है ऑपरेट करती है जिसमें 51 ट्रेलर्स भी और तरेलर बी आते हैं अब इसका ट किस तरह दिये जा रहा है तो आपके पास हर सकता ही शेयर हैं तो हर सकता ही शेयर के बदले आपको चार राइट इसू जिये जा रहे हैं और रिकॉर्ड डेट जो थी वह 24 जुलाई 2020 थी आने कि अगर 24 जुलाई 2020 तक आपके अकाउंट में यह डिलिवरी हो चुकी थी यह आप करोड का है और जो राइट एंटाइट निकल गई है क्रेडिट होने की वह 29 जुलाई 2020 याने कि आपके जो भी एलिजिबल शेयर ओल्डर से उनके राइट एंटाइटल्मेंट क्रेडिक हो चुके होंगे उनकी जुलाई को इसू की ओपनिंग डेट है 30 जुलाई याने कि य ओन मार्केट रिनेंशेशन जी यहां रोस्तों जो राइट एंटाइटल्मेंट शेयर ट्रेड हो रहे हैं उनकी लाइस देट साथ अगस्ट दोजार भी से इस देट को बिलकुल दियान में रखिए अगर आप राइट एंटाइटल्मेंट में टेडिंग कर रहे हैं तो का आपका ऐक्राइट वो फाइनलाईज हो जाएगा यह कई वह जाएगा और Georgiश वहाजख एत्ट थेमेंट की चौपिस और यस्की है और यहां पर भात्तर रुपे का राइट इक्विटी रखा गया है वो आपको फुल पेमेंट करना है at the time of application, जी हाँ जैसे ही आप application करने जाएंगे राइट शेयर के लिए तो आपको फुल पेमेंट 72 रुपीज पर राइट इक्विटी शेयर से आपको पे करना है, अब अग यहां पर इक्विटी में देखें तो टर्नौवर बलके 1309.56 करोर हुआ वट नेट प्रॉफिट जो है वो काफी कम हो गया और कम्पनी का नेट प्रॉफिट था 109.40 करोर का तो यहां पर कंपनी में बताया कि उनके हायर डेप्रिसेशन यानि डेप्रिसेशन हाइए हुए ह यहां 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 पर इस फैनेंस कोस्ट जो कि पहले 12.08.00 करोर थी वह अब बलकर 102.06.30 करोर हो गई है तो यह दो रीजन थे जिनके कान जो हैं का नेट पॉफिट जो है इपना डेप हुआ राइट इसू के लीड मेनेजर हैं वो है ICICI Securities Limited और रजिस्ट्रा जो है वो है Link in Time India Private Limited जीडियल जो है यह कंपनी एक्स राइट होई थी 23.07.2020 को और एक्स राइट मितलब जो है क्योंकि राइट इससे आएंगे नए राइट शेर तो कंपनी का जो प्राइज है वो डाइलूट होता है तो एक्स राइट जो हुआ था 23.07.2020 को और उसके पहले वाले दिन याने 22.07.2020 को जो कंपनी का प्राइज था वो 19.25 रुपए था यह बीस्टी पर था और 23.07.2020 को यह स्क्लिट हुआ यानि कि एक्स राइट हुआ और यह स्क्लिट होके 87.0 प्राइज प्राइज था तरीक और अगर वावन वीक राइज देखें तो वह 137.06.2020 का है और वावन वीक लो देखेंगे 52 वीक लो तो 21.01 रुपए का है तो लगभग जो राइट इसू प्राइज है वो इसके 52 वीक से थोड़ा सा जा रहा है और लगभग उसी के आसपास का आप कह सकते हैं अब यहां पर आप देखिए कि इस कंपनी का जो जी डील का करेंट मार्केट प्राइज जो कल का फ्राइडे का फ्राइडे का क्रोजिंग 15.05 जीरो याने की पंदर उपर 50 पैसे का आपका जो है प्राइस चल रहा है इसका अब मैं आप दिखू कि राइट प्राइज और राइट का जो एंटाइटल्मेंट का प्राइज है वो दोनों मिला जो अगर करेंट मार्केट पैसे तो बहुत है तो आप डारेक्ट जो है करेंट मार्केट से आप ऑन मार्केट खरीच सकते हैं जो कि फुली पैड़ प्राइट प्राइज है उसमें से अगर हम इसका जो है घटा देते हैं तो एक्शुल जो अगर आप लेना भी चाहिए तो दस रोपे 15 पैसे से उपर नहीं जा रहा है क्योंकि जैसे ही यह 10 रोपे 15 पैसे उपर जाएगा इसका करेंट मार्केट प्राइज जे ऊपर निकल जा रहा है यह आज के प्राइस के लिए अगर आप नैज डेते हैं तो उस टाइम के करेंट प्राइस को आप इस तरह से कल्कूलेट कर सकते हैं और अगर आपको अप्ल तो यह थी जानकारी GTL के राइट इस्टों के रेलेटेड दोस्तों तो आसका तो यह वीडियो आपको पसंद आया होगा प्लीज लाइक कीजिए मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को थैंक यू